नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है indiandiscovery92 में। और जैसा कि आपको पता है कि Gujrat के वीडियो की सीरीज आ रही है, भाई उसी सीरीज में हम आपको एक और वीडियो दिखाने वाले हैं। ये वीडियो हम आपको दिखाने वाले हैं Junagarh से। और भाई साहब ने रिसेंट में ही एक बहुत ही शानदार और लाजवाब फार्म बनाया है। मेरे को लगता है कि सामने आप डिज़ाइन भी देख पा रहे होंगे और डिज़ाइन देख के भी आप समझ गए होंगे कि भाई, भाई साहब ने बड़ा अद्भुत फार्म यहाँ पर बनाकर Junagarh में तैयार किया है। भाई साहब के पास में कुछ घोड़ा घोड़ी है, भाई साहब के पास में एक घोड़ा भी है जो हम आपको इस वीडियो के अंदर दिखाने वाले हैं। भाई साहब नमस्ते, कैसे हो?
बस एकदम बढ़िया प्रदीप जी, आप बताओ।
बस बढ़िया सर। मैं चाहूँगा सर सबसे पहले एक बार अपना नाम, फार्म का नाम और अपनी जो ये लोकेशन है उसके बारे में बताएं सर।
मेरा नाम मयूर भाई है, Mayur Odedara, और फार्म का नाम है Devarsh Stud Farm.
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
और अपना फार्म पड़ता है Junagarh से 12 किलोमीटर, कोयली गांव के पास, नए बाईपास पे।
हम्म, मेरे लगता है आपका तो बाईपास से सामने देखो तो अगर लोग, लोग अगर वीडियो को हल्का सा जूम करके देखेंगे तो सामने देखो वो बाईपास भी दिख रहा है ना।
हाँ। <laughs> हाँ,
ये कौन सा बाईपास है जो जा रहा है अपने सामने से?
ये राजकोट सोमनाथ बाईपास है, हाईवे है।
अच्छा, राजकोट सोमनाथ।
हाँ, राजकोट सोमनाथ हाईवे है, Junagarh का नया बाईपास बोलते हैं इसको अभी।
तो भाई साहब कितने घोड़ा घोड़ी है अपने पास में?
अपने पास प्रदीप भाई टोटल 5 जानवर है।
पांच। पांच में क्या क्या है?
3 घोड़ियाँ है, एक बच्चा है और एक दो दांत में ये कोल्ठी है अभी।
हाँ हाँ, घोड़ा है ये।
हाँ, ये घोड़ा है।
तो भाई साहब अगर बात करें हम लोगों को जो अभी इस वीडियो में घोड़ा दिखा रहे हैं, जो अभी हमारे सामने खड़ा हुआ है, क्या नाम है इस घोड़े का?
इस घोड़े का नाम ट्रिगर है।
टिगर।
हम्म,
और टिगर का बाप कौन है भाई साहब?
ट्रिगर ऑनलाइन है।
ऑनलाइन है?
<laughs> हाँ,
कैसे? अननोन तो सुना था, ऑनलाइन कब से आया?
इसकी लाइन आने वाली है अब।
आने वाली है।
हाँ, इसकी, इससे 2 घोड़ियाँ अभी कंफर्म है अपने पास ही।
अच्छा, तो प्रो-, प्रोसेसिंग में है, इसलिए आपने बोला कि ऑनलाइन है।
हाँ, प्रोसेसिंग में है। हाँ, ऑनलाइन है, पर इसकी लाइन तो है ही नहीं। <laughs> नहीं नहीं, अननोन है।
चल, घोड़े की कोई लाइन वगैरह यानी अननोन है।
हाँ,
और माँ की तरफ से देखे तो वो भी अननोन है।
वो भी अननोन है पूरी। हाँ,
तो घोड़ा उम्र में कितना है अभी?
घोड़ा उम्र में अभी 2 दांत ही है।
दो दांत है। और हाइट कितनी होगी इसकी?
हाँ, इसकी हाइट मान के चलो प्रदीप जी 63 प्लस है ऑन the scale.
63 plus.
हाँ,
बाकी मार्किंग में क्या है घोड़ा?
घोड़ा पंच कल्याण है पूरा।
पंच कल्याण है।
हाँ,
तो सर जैसे घोड़े रखते हुए काफ़ी टाइम से रखते हुए आ रहे हो, कैसे क्या?
नहीं, लास्ट 3 साल से ही रख रहा हूँ घोड़े अभी प्रदीप जी।
तो कैसे लग गया शौक सर? वैसे क्या काम है अपना सर?
अपना इधर बिल्डर का कामकाज है।
तो सर वहाँ से तो मेरे को लगता है वो भी काम में आप बहुत ज़्यादा बिजी रहते होंगे, तो फिर इस काम में काहे को हाथ डाल दिया?
हाँ वही ना, बस ऐसा ही शौक लग गया, पहले से बचपन से ही शौक तो था।
हम्म, हम्म।
फिर बाद में एक घोड़ी खरीदी हमने, उधर से आगे आगे बढ़ते गए फिर बाद में।
हम्म, हम्म। तो सर घोड़ी जो सबसे पहली घोड़ी है अपनी, क्या नाम है उसका?
हाँ, उसका नाम श्यामली है।
श्यामली।
हाँ,
और श्यामली के अगर बाप की बात करें तो श्यामली का बाप कौन है?
उसके बाप का भगीरथ बताया था हमें, पर मैं कंफर्म नहीं हूँ।
हम्म, हम्म। आप कंफर्म नहीं हो। तो आपके पास में कितने टाइम से सर श्यामली घोड़ी?
हाँ, वो 3 साल से ही है अपने पास।
3 साल से, यानी जब से शौक लगा जब से ही वो घोड़ी है।
हाँ, पे, हाँ, पहले घर पे रखते थे घोड़े, फिर बाद में दूसरे फार्म पे
हम्म।
हम्म।
फिर बाद में अभी रिसेंटली ये नया फार्म बनाया है।
तो सर कितने बच्चे वगैरह दिए शामली ने
श्यामली ने दो बच्चे दिए थे।
आपके फार्म पे ही?
हाँ, अपने फार्म पे ही।
ओके, तो अभी जो पहला बच्चा था वो आपके पास ही है?
हाँ, वो था पर वो एक्सपायर हो गया, छूट गया।
और अभी इसके पास साथ में क्या है, बच्ची के बच्चा है?
अभी एक बच्चा है और।
एक बच्चा और है।
हाँ।
तो बाकी सर फार्म बनाए हुए मेरे को लगता है कि बिल्कुल, मेरे को लग रहा है कि नया ही लग रहा है।
हाँ, अभी अभी इधर जानवर ट्रांसफ़र किए उसको दो महीने ही हुए हैं।
कितना टाइम हो गया? दो महीने।
हाँ।
तो उससे पहले कहाँ पे रखते थे आप घोड़ा घोड़ी?
इधर से दस किलोमीटर दूर मजेवड़ी गांव है, उधर रखते थे।
हम्म। तो सर घोड़े लाने का प्लान कैसे बना? क्योंकि मेरे को लगता है कि आपके Junagarh साइड में तो घोड़ा घोड़ी काठियावाड़ी वगैरह को तो खूब क्रेज है, है ना?
हाँ। हाँ।
पर मेरे को लगता है मारवाड़ी घोड़ा आपके एरिया में बहुत कम होंगे।
हाँ।
कितने होंगे सर स्टेलियन मारवाड़ी घोड़े में बात करें तो पचास सौ किलोमीटर के एरिया में?
सौ किलोमीटर के एरिया में ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच स्टेलियन हो गए।
चार से पाँच।
हाँ।
तो सर आपके एरिया में यानी कि मारवाड़ी को पसंद नहीं करते या काठियावाड़ी को पसंद करते, क्या है यानी कि इस जिस कारण से आपके यहाँ पे मारवाड़ी घोड़ों का क्रेज कम है थोड़ा सा?
देखो अभी प्रदीप जी, अभी रिसेंटली क्रेज बढ़ा है मारवाड़ी में भी।
हम्म हम्म।
अभी मारवाड़ी जान जानवर बहुत आने लगे हैं हमारे एरिया में।
बिल्कुल।
और क्या है कि इधर देखा देखी में सब जा रहे हैं, एक को देख के दूसरा भी लेता है, तीसरा भी लेता है, ऐसी सब चीज़ें होती रहती है।
हम्म हम्म। भेड़ चाल चल रही है।
हाँ, भेड़ चाल बहुत चलती है हमारे एरिया में। कोई एक संगठित होके नहीं चलते हमारे एरिया में।
तो भेड़ चाल से रिजल्ट क्या आने वाला है?
कुछ भी नहीं, जीरो। एरिया का नाम खराब होगा।
मेरे को लग क्योंकि मेरे को लगता है कि आपके एरिया में घोड़ा चलाना या घोड़ी लेके आना ये भी बहुत बड़ी मुश्किल वाला वो काम है।
हाँ।
क्योंकि पहली बात तो ये कि पूरा पत्थर वाला इलाका है, दूसरा ये है कि घोड़ा घोड़ी लेके आ गया तो भाई 200 किलोमीटर 100 किलोमीटर तक कोई घोड़ा घोड़ी नहीं, तो करेगा क्या उसका?
हाँ, वही ना। हाँ। हाँ। वही ना।
और फिर मेरे को लगता है कि ये Junagarh हल्का सा कोने में पड़ गया तो यहाँ देखने कौन आएगा?
हाँ। आते हैं कहीं बाहर से टूरिस्ट लोग आते हैं, उनको पता चलेगा तो वो लोग भी आएंगे आने वाले समय में।
हम्म हम्म। बिल्कुल। तो पर यह है कि भाई एकजुट होके चलोगे तभी कुछ काम होने वाला है।
और हाँ। हाँ, एकजुट नहीं होते, वही तो प्रॉब्लम है प्रदीप जी हमारे एरिया में।
तो नहीं, एकजुट होने के नहीं होने के पीछे क्या कारण है सर?
बस देखा देखी एक दूसरे की।
यानी कि होना ही नहीं चाहते, यानी कि सब अपने अपने में टसन में रहना चाहते हैं।
हाँ, होना ही नहीं चाहते। हाँ, वो बोलता है मैं बड़ा, मैं बोलता हूँ मैं बड़ा, तीसरा बोलता है मैं बड़ा, भाई तुम सब बड़े, मैं सबसे छोटा। <laughs>
<laughs> यानी बड़े के चक्कर में मेरे को लगा बेचारे उन घोड़ों की मिट्टी खराब हो जानी है, है?
हाँ वही ना।
तुम बड़े हो तो हमारे को सबों को पता है तुम बड़े हो भाई, पर हमारा हम घोड़ों के लिए काम कर रहे हैं कि अपने लिए काम कर रहे हैं?
अब घोड़ों के लिए ही काम करना वो भी एक सेवा का काम ही है।
तो वह- सर अभी जैसे बात करें हम अ, ब- घोड़े की, टिगर की, तो कितनी क्या घोड़ियाँ कवर कराई है अभी इससे?
हम्म। हाँ। अभी अपने घर की दो घोड़ियाँ ही कवर हुई है प्रदीप जी।
दो घोड़ियाँ कवर करी है।
हाँ।
तो बाहर की कोई घोड़ी कवर नहीं कराई सर?
नहीं आते हैं। <laughs> वो लोगों को मालूम।
क्यों नहीं आते?
नहीं तो अभी फीस वगैरह कोई डिसाइड करी घोड़े की?
हाँ फीस ट्वेंटी वन थाउजेंड रखी हुई है अपने।
ट्वेंटी वन।
हाँ।
तो एक ये भी तो कारण हो सकता है सर नहीं आने का कि लोगों को पता ही नहीं होगा यहाँ पे टिगर है।
हाँ पता तो है, काफ़ी लोगों को है, पर वो क्या है कि सब लोग हमारा घोड़ा ये है, हम थोड़ी कम फीस में छोड़ देंगे उस हिसाब से।
हम्म हम्म। अच्छा कम फीस वाले के पास चले जाते हैं, सस्ते में ज़्यादा भरोसा है।
हाँ। हाँ सस्ते में ज़्यादा भरोसा है। और बच्चा आएगा तब बोलेंगे कि मैं तो पाँच लाख में ही बेचूंगा।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
अबे यार बच्चे में कुछ है तभी बिकेगा ना, मदर फादर में कुछ होना चाहिए।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
ऐसा ही सबको पाँच लाख में बेच देना है आज की मार्केट में।
बिल्कुल। तो आज की मार्केट में तो करोड़ से नीचे और ग्यारह लाख से नीचे कोई बात ही करने को तैयार नहीं है।
हाँ वही ना प्रदीप भाई।
जहाँ से बच्चा चंबा अबे बेचना ग्यारह लाख में ही है।
हाँ
तो मेरे को लगता है इससे नया आदमी कभी कभार आप जैसे वीडियो वगैरह देखते हो सर, कैसा लगता है वीडियो देखने के बाद में, डर जाते हो कैसे, क्या माहौल बन जाता है?
थोड़ा सा डर भी बना रहता है कि हमारा घोड़ा चलेगा भी नहीं, क्योंकि लास्ट पाँच छः महीने से अपने पास ये घोड़ा है, तो आज तक कोई कवरिंग कर रहा ना आया नहीं।
हम्म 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 हम्म
मेरे को उसकी कुछ पड़ी भी नहीं है, लोगों को मर्जी हो तो आए।
हम्म मेरे को लगा आपका बिजनेस ही इतना कि आप घोड़ा घोड़ी से तो आपका घर चल नहीं रहा।
हाँ। हाँ वही ना प्रदीप भाई।
बिल्कुल। तो बाकी सर घोड़ा लेके कहाँ से आए थे?
ये वांकानेर से मुश्ताक भाई ब्लोत के पास से लेके आए थे।
तो कितना टाइम हो गया अपने फार्म पे ये?
ये अपने टाइम फार्म पे ये पाँच छः महीने जितना हो गया।
पाँच छः महीने।
हम्म।
बाकी मेरे को लगता है कि आपने फार्म भी बहुत बेहतरीन बनाया और रिंग वगैरह सब कुछ कंप्लीट करवा दिया है।
हाँ। हाँ अभी तो थोड़ा और काम बचा हुआ है, लगभग डेढ़ महीने के अंदर अंदर सारा फार्म पूरा कंप्लीट होके तैयार होके रहेगा।
हम्म। तो क्या क्या करने का और इरादा है सर फार्म में?
बस अभी रिंग के अंदर रेत आएगी, फिर बाद में ये जो साइड में पेड़ पौधे वो सब लगाना बाकी है अभी।
हम्म। यानी पूरा स्टैंडर्ड फार्म बना के तैयार करना है घोड़े के लिए है।
हाँ। हाँ।
तो सर इतना पैसा क्यों लगा रहे हो? क्योंकि मेरे को लगता है कि आप कह रहे हो जैसे आपके एरिया में घोड़ा घोड़ी कम है, तो फिर इतना पैसा क्यों लगा रहे हो फार्म में?
हाँ बस अपने शौक की वजह से।
अपने शौक की वजह से।
हाँ।
भाई कितने रूम तैयार कर दिए सर अभी?
अभी छः रूम है टोटल।
छः रूम है।
हाँ।
तो रूम का क्या साइज रखा है सर?
रूम का साइज है पंद्रह बाई पंद्रह का।
पंद्रह बाई पंद्रह का।
हाँ।
और मेरे को लगता है कि फार्म में थोड़ा सा डिजाइन इसलिए भी दे पाए हो कि आप बिल्डर हो, तो मेरे को लगता है कि वो सारा ज्ञान इधर लगाया होगा।
हाँ जी। हाँ ये सब तैयार करवाया है हमारे पापा ने।
अच्छा फार्म वगैरह।
हाँ फार्म वगैरह सब उन उनकी देख रेख के नीचे ही ये पूरा फार्म कंप्लीट हो गया है।
बिल्कुल। पर मेरे को लगता है कि चलो आप उधर भी डिजाइन वगैरह देते हो, इस वजह से थोड़ा सा आइडिया लगा है ना।
हाँ हाँ वही ना।
बाकी मेरे को लगता है कि नया आदमी जो फार्म बनाता है ना, कुछ ना कुछ गलती कर ही देता है।
हाँ वही ना।
पर मेरे को लगता है कि आज देखने के बाद में लोगों को समझ में भी आ रहा होगा कि मेरे को लगता है पांच जानवर अंदर और पांच जानवर बाहर बन सकते हैं आराम से, है ना।
हाँ। आराम से आराम से।
क्योंकि आपने इस तरीके की, ये देखो लोग भी देख सकते हैं कि इस तरीके की सेटिंग की है कि नीचे भाई दे जाके पूरा सेट मामला और गेट वेटो तक में डिजाइन दी है ना।
हाँ। हम्म। हाँ।
भाई मेरे को लगता है घोड़ों का के लिए कुछ बड़ा करने का इरादा है।
हाँ आने वाले समय में <laughs> देखते हैं कुछ आगे आगे करते जाएंगे।
तो सर घोड़े को आने वाले टाइम में कहीं रिंग वगैरह में या फिर मेले वगैरह में ले जाने का इरादा बनाया कि नहीं बनाया है?
अभी देखते हैं, अभी अंडर ट्रेनिंग है घोड़ा।
हम्म
हमारे मित्र है कुंदन भाई चौहान, अहमदाबाद से स्पेशल ट्रेनिंग के लिए ही आए हैं ट्रिगर की।
हम्म बिल्कुल।
मेरे लगता है कुंदन भाई घोड़ा मार्केट में काफ़ी दिनों से ट्रेनिंग दे रहे हैं ना?
हाँ जी, काफ़ी सालों से, दिनों से तो नहीं, काफ़ी सालों से।
हैं? हाँ, काफ़ी सालों से ट्रेनिंग दे रहे हैं।
हाँ।
और मेरे को लगता है कि घोड़ा भी थोड़ा सा जैसे कि नाटक करता है खड़े होने में, तो कुंदन भाई जब तक जाएंगे जब तक घोड़े को पूरा सेट कर जाएंगे, हैं?
हाँ। हाँ वही ना।
यानी घोड़े का एडमिशन स्कूल में हो गया ऐसे बोल सकते हैं ना, अब सुधर जाएगा ये।
हाँ वही ना। <laughs>
<laughs> पहले पढ़ाई लिखाई नहीं करता था इसलिए बिगड़ा हुआ था।
हाँ।
तो सर टिकर की फीस इक्कीस हज़ार रुपये। अगर कोई Junagarh या भाई आसपास का बंदा अपनी घोड़ी कवर कराना चाहे तो भाई आप सर का जो नंबर रहेगा वो टाइटल के नीचे रहेगा, आप सर से कांटेक्ट कर सकते हैं।
हाँ।
बहुत अच्छा फार्म सर ने बनाकर तैयार किया है, तो जो भी लोग भाई इस हाईवे से गुजरते हैं या Junagarh आते हैं तो आप सर से कांटेक्ट करें और ये घोड़ा घोड़ी देखने के लिए आए। Okay sir, thank you.
Okay, thank you.